IPS ने फेसबुक पर शेयर की महिला IAS की प्राइवेट फोटो। नमस्कार, मैं भारती कपासिया, स्वागत है आप सभी का N27 News में। कर्नाटक में दो महिला अफसरों के बीच जारी लड़ाई के कारण घमासान मचा हुआ है। यहां आईपीएस ऑफिसर d roopa ने IAS ऑफिसर rohini sindhuri पर आरोप लगाया है कि वह अपनी निजी तस्वीरें पुरुष अफसरों के साथ शेयर कर रही है। इस पर सिंधुरी की तरफ से भी जवाब दिया गया है। बता दें, कर्नाटक में दो महिला नौकरशाहों के बीच विवाद तेजी से बढ़ रहा है। इनमें एक तरफ महिला IPS ऑफिसर d roopa है और दूसरी तरफ IAS ऑफिसर rohini sindhuri है। रविवार को उस वक्त सब हैरान रह गए जब d roopa ने rohini sindhuri की कुछ निजी तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। उन्होंने दावा किया कि तीन पुरुष IAS अधिकारियों को अपने निजी तस्वीरें खुद भेजी थी। रूपा ने शनिवार को सिंधुरी पर 19 आरोप लगाए। सिंधुरी ने रविवार को बयान जारी कर कहा कि रूपा उन्हें बदनाम करने के लिए झूठे आरोप लगा रही हैं। दरअसल d roopa ने रविवार को सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर कर कहा, इस तरह की तस्वीरें सामान्य लग सकती है, लेकिन अगर एक महिला IAS अधिकारी एक या दो नहीं बल्कि तीन IAS पुरुष अधिकारी को ऐसी कुछ तस्वीरें भेजे तो इसका क्या मतलब है? ये उसका प्राइवेट मामला नहीं होगा। IAS सर्विस कंडक्ट रूल्स के अनुसार ये अपराध है। कोई भी जांच एजेंसी इन तस्वीरों की वास्तविकता की जांच कर सकती है। सैलून हेयर कट तकिया लेकर सोते समय ली गई कुछ तस्वीरें कुछ लोग सामान्य महसूस कर सकते हैं, वरना भेजा हुआ हाल बोलता है। ऑफिसर rohini sindhuri karnataka कैडर 2009 बेंच की IAS अधिकारी है। वह मूल रूप से आंध्र प्रदेश की रहने वाली है। वह अभी तक कई पदों पर काम कर चुकी है। इस वक्त वह हिंदू धार्मिक संस्थान और धर्मार्थ बंदोबस्ती विभाग के आयुक्त के तौर पर काम कर रही है। वहीं d roopa की बात करें तो वह कर्नाटक हस्तशिल्प विकास निगम में एमडी के रूप में काम कर रही है। सिंधुरी ने इसके बाद बयान में कहा कि वह कानूनी कार्रवाई करेगी। सिंधुरी ने कहा, उन्होंने मुझे बदनाम करने के लिए सोशल मीडिया और व्हाट्सएप स्टेटस से मेरी तस्वीरों के स्क्रीनशॉट एकत्रित किए हैं। जैसा कि उन्होंने आरोप लगाया है कि मैंने ये तस्वीरें कुछ अधिकारियों को भेजी है। बता दें, मैं उनसे उनके नामों का खुलासा करने का आग्रह करती हूँ। आईपीएस ऑफिसर रूपा ने प्रशासन से आग्रह किया कि सिंधुरी पर सहानुभूति न दिखाइए। बता दें, उनके खिलाफ लगने वाले आरोपों की जांच करें। रूपा ने कहा कि वह इस मामले को जनता के ध्यान में लेकर आई है। d roopa ने सिंधुरी के खिलाफ 19 आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा कि उन्होंने तीन IAS अधिकारियों को कुछ तस्वीरें शेयर की है। संपत्ति के कारोबार में उनके परिवार के सदस्यों की मदद करने के लिए जमीन के कुछ भूखंडों के सर्वेक्षण, निपटान और रिकॉर्ड विभाग से विवरण मांगने के लिए उनके अधिकार का दुरुपयोग हुआ है। बढ़े हुए बिलों के रिम्बर्समेंट के लिए उनके खिलाफ लोकायुक्त शिकायत है। IAS अधिकारी डी के रवि की आत्महत्या में उनकी भूमिका है और वह राजनेताओं से मुलाकात कर रही है।
रूपा ने यह भी कहा कि मैंने ये पहली बार सुना कि कोई आईएएस अधिकारी ड्यूटी के दौरान विधायक या राजनीतिक व्यक्ति के साथ बैठक कर रही है। उन्होंने सिंदूरी पर कोरोना वायरस महामारी के वक्त घर पर स्विमिंग पूल बनवाने को लेकर भी आरोप लगाया। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए N27 News.
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।